शांतनू और इशा को करीब लाएगी सभी वेल टीवी दुनिया के मोस्ट पॉपुलर सेरियल गुमे किसी के प्यार के आने वाले एपिसोड में आप सभी को बहुत दल्चस्त मोड देखने को मिलने वाला है क्योंकि जहां आपको एक तरफ देखने को मिलेगा कि कैसे इशा राम्टिक वापस जा रही है और उसके वज़े सांतनू बेहत इमोशनल है वहीं दूसरे तरफ आप सभी को ये भी देखने को मिलेगा कि कैसे इशान भी इशा के राम्टिक वापस जाने की वज़ा से अक्का साहीब के गोद में पढ़के रो रहा है और बेहत इमोशनल है लेकिन अब सवाल ये उड़ता है कि क्या शांतनू और इशा को करीब लाएग वो इशा के सामने इजहार कर पाएगा तो चलिए देखते हैं सिरियल के लेटिस ट्रैक में और क्या कुछ नया होने वाला है हाला कि हम सभी ने विसले एपिसोड में देखा था कि कैसे ये सभी इस बात से खुस है कि उसे हॉस्टल में रूम आखी कार मिल गया है और वो भी सिर्फ और सिर्फ इशान की वज़़से और वो इशान को बार बार अपने मन में ही शुक्रे आदा कर रही है और बेहत खुस है साथी जैसे ही सुकला जे इशान के बारे में तारीफे करते हैं और उसके बारे में फिक्र करने वाली बात बताते हैं वो बहत खुस हो जाती है और फिर उसके दिल में प्यार की खुल जड़िया खिलने लगती है हमने ये भी देखा था कि कैसे इशान और सभी एक दूसर से नोग जोग भी करते रहते हैं लेकिन आने वाले एपिसोड में आप सभी को देखने को मिलेगा कि कैसे इशा रामतिक वापस जा रही है और उसके वज़े से सांतनु बेहत परिशान है और जैसे ही इशा दोस्ती का हाथ बढ़ाती है सांतनु के तरफ सांतनु उससे इमोश होती है क्योंकि वो इशा से बहुत कनेक्ट रहती है वहीं आपको ये भी देखने को मिलेगा कि कैसे इशान इशा के रामतिक वापस जाने की वज़े से अक्का साहिब के गोद में पढ़के रो रहा है और उसे अपनी इमोशनल बाते शेयर कर रहा है वहीं सुरेखा इशान को बढ़का रही है इशा के खिलाफ और उसे खरी खुटी बाते सुना रही है लेकिन अब ये देखना बेहा दर्चस बोग की कैसे इशान अपनी मा यानि इशा के सामने अपने प्यार का इजहार करता है और फिर कैसे शांतनू और इशा एक दूसरे के करीब आते हैं वैल इस वीडियो पर आप सभी क्या राय है हमें कमेंट के जरी जरूर बताएगा फिलहाल इस वीडियो में इतना ही ऐसे ही अपनी फेबरेट सिर्ल के अपडेट जानने के लिए देखते रहे हैं फिलमे बिट और हमारे चैनल को सस्क्राइब करना बिलकुल ना भूले और अगर आप ये वीडियो फेस्वूक पर देख रहे हैं तो वहां में चैनल को जरूर फॉलो करें